नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online for you पर। दोस्तों, आज फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश महाबजट पारित होने जा रहा है दोस्तों, जिसका सरकार ने बड़ा ऐलान कर दिया है। यह बजट साढ़े पाँच लाख करोड़ रुपए तक का पारित किया जा सकता है दोस्तों। साथ ही बता दें कि यह बजट 22 फरवरी 2021 को पारित किया जाएगा, जिसके तहत युवाओं को, किसानों को और पेंशन धारकों को यहाँ पे बड़ा लाभ मिलने वाला है। दोस्तों, ये आपको यहाँ पे तमाम जानकारी दी जाएगी किसको कितना लाभ मिलेगा। अगर दोस्तों आप चाहते हैं कि 22 फरवरी को जो बजट पारित होने वाला है कि सबसे पहले आपको जानकारी मिले, तो उसके लिए दोस्तों आपको हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, क्योंकि सबसे पहले हम आपके लिए इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से जानकारी प्राप्त करेंगे, आपको देंगे। दोस्तों यहाँ पे बजट के तहत आपको तमाम जानकारी मिलने वाली है। अगर आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं करा है, हमारी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों तो आपको यहाँ पे तमाम जानकारी दे देते हैं किसको कितना लाभ दिया जाएगा। दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों उत्तर प्रदेश में जो बजट पारित होने वाला है, यहाँ पे तमाम जानकारी दी गई है। उत्तर प्रदेश का बजट कल सुबह से 11 बजे से शुरू हो गया है, यानी कि दोस्तों इस पर काम करना शुरू कर दिया है सरकार ने, जिसके तहत 22 फरवरी को यह बजट पारित किया जाएगा। आपको बता दें कि यह बजट सत्र राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने अभिभाषण से शुरू हुआ है। बजट सत्र के दौरान राज्यपाल ने सरकार की उपलब्धियां गिनाई हैं। दोस्तों आप देखते हैं यहाँ पे तमाम जानकारी आप तक पहुंच रही है। दोस्तों यहाँ पे बताया गया है, उन्होंने कहा है कि कोरोना काल में सरकार ने शानदार काम किया है। और दोस्तों यहाँ पे 22 फरवरी को पेश होने वाले इस बजट को उत्तर प्रदेश के वित्त मंत्री सुरेश खन्ना सदन में पेश करेंगे। इस वित्तीय वर्ष का बजट आकार लगभग यहाँ पर बताया जा रहा है, जो अनुमान लगाया जा रहा है दोस्तों, यानी कि साढ़े पाँच लाख करोड़ रुपए तक का अनुमान लगाया जा रहा है जो उत्तर प्रदेश में पारित किया जाएगा। आगे यहाँ पे तमाम जानकारी दी गई है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह बजट पहली बार योगी सरकार पेपरलेस बजट पेश करने जा रही है। साथ ही ये बजट इस सरकार का ये अंतिम पूर्ण बजट होगा और इस बार बजट को पुस्तिका से नहीं दोस्तों बल्कि टैबलेट के माध्यम से पेश किया जाएगा। वहीं विधायकों को भी इसकी ट्रेनिंग दी जा रही है, जिससे कि दोस्तों यह बजट पारित किया जाएगा। आगे यहाँ पे तमाम जानकारी दी गई है किसको कितना लाभ मिलने वाला है। तो दोस्तों अगर आप एक युवा है, किसान है या फिर पेंशन धारक है, तो दोस्तों यह जानकारी आपके लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ पे युवाओं के साथ किसानों को भी खास फोकस किया जा रहा है, यानी कि किसानों पे भी ज़्यादा जोर दिया जा रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे बताया जा रहा है कि पेंशन में भी यहाँ पे बढ़ोतरी की जा सकती है। इस बार के बजट में योगी सरकार का युवाओं के साथ किसानों पर खास फोकस रहेगा। इसके अलावा किसानों के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे बताया गया है।
ड्रिप इरिगेशन को लेकर बजट में बड़ा ऐलान हो सकता है। दोस्तों, अगर आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं करा है, वीडियो को लाइक करें। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि 2021 के तहत जो 22 फरवरी को बजट पेश होने जा रहा है कि आपको सबसे पहले उसकी जानकारी मिले, तो दोस्तों इसके लिए आपको हमारे यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करना होगा। तो जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों, आने वाले बजट को सबसे पहले हम आपके सामने इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से पेश करेंगे। तो दोस्तों, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपका इस वीडियो के लिए इस जानकारी के तहत कोई सुझाव है तो दोस्तों हमें जानकारी ज़रूर दें, हमें कमेंट ज़रूर करें। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।